हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ सारी कातियागी आज दोस्तों मैं ब्रोकली की सबजी बनाने वाली हो आलू और ब्रोकली की जो खाने के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है आईए सुरू करती हूँ उससे पहले अगर आपने लाइक और सस्क्राइब नहीं किया है तो पिलीज ला आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यावाद आई शुरू करते हैं यह फ्रेंड्स मैंने ब्रोकली लिए आदा किलो इन से चार मैंने आलू ले लिए हैं तो टमाटर काट लिए हैं मैंने दो पियाज काट लिए हैं इस मैं ओल डालूंगे यह दो चम्चे मैंने ओल डाल दिया है थोड़ा गरम होने के लिए छोड़ दूंगे हमारा गरम हो चुका है मैं इसमें आलू के पीसीज डाल दूंगे इनका कलर हमें ब्राउन कर लेना है यह देखिए फ्रेंड्स हमारे आलू ब्राउन कलर के होने लगे हैं अब मैं इनको निकाल लूंगी क्योंकि इने हमें बाद में भी पकाना है यह फ्रेंड्स उसी तेल में मैं जीरा डालूंगी एक चमच मैंने जीरा डाल दिया है और यह प्याज भून लेंगे हम इसमें इनको भी अमें ब्राउन कलर दे देना है हमारी प्याज दोस्तों भून चुकी है हमें इसमें मसाले एड करूंगी एक चमच धनिया पाउडर है आदा चमच में इसमें मीर्ची डालूंगी यह हरी मीर्ची काटी है मैंने दो से तीन आदा चमच हल्दी पाउडर इने में अच्छे से भून लेना है यह एक चुक्टी हिंग डालूंगी दोस्तों मैं अब हम इसमें टमाटर एड करेंगे यह टमाटर डाल दूंगी मैं अब इसके अंदर में दोस्तों यह ब्रोकली डाल दूंगी इसको मिक्स कर लेना है यह दोस्तों मैं जो मैंने आलू फ्राइ किये थे इनको भी में इसमें डाल दूंगी इसमें दोस्तों इसको मिक्स करके मैं ढख दूंगी और दस मिनट के लिए छोड़ दूंगी बीज बीज में हमें इसे चेक करते नाना है ताकि यह हमारी सब्जी कड़ाई में चिपके ना आप चाहे तो इसे कूकर में भी बना सकते हो हमें एक प्लेट की साइटा से इसे कवर कर दूंगी एक बार दोस्तों मैं इसको चेक कर लूंगे प्लेट हटा के और इसको हम चला भी देंगे अभी हमारी सब्जी थोड़ी कच्ची है अभी इसको थोड़ा और पकाएंगे यह देखे फ्रेंज हमारी सब्जी बनकर तैयार है गोवी भी हमारी अच्छे से गल चुकी है और यह बिल्कुल एकदम रेडी है अब मैं गैस बन कर दूँगी और इसे निकाल लूँगी फ्रेंज हमारी सब्जी एकदम बनकर रेडी है और यह दिखने में बहुत सुन्दर है और बहुत फायदेमंद है खाने के लिए आप इसको जरू ट्राइ करना है व lei है कर दो दो आपलना